श्री शिवाय नमस्तुभ्यम हर हर महादेव। स्वागत है आपका हमारे चैनल Sanatan Dharm Ka Sansar पर। दोस्तों, आप सभी लोगों को अक्षय तृतीया की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, सबसे पहले आप लोग अक्षय तृतीया का मतलब समझ लो कि आखिर इसका मतलब होता क्या है, क्योंकि तभी आप लोग इस दिन की महत्वता को समझ पाओगे। दोस्तों, सबसे पहली चीज है कि अक्षय तृतीया मतलब एक ऐसा दिन जिस दिन जो भी काम आप लोग करते हो वो काम आपका कभी खत्म नहीं होता। जिस भी चीज की आप लोग शुरुआत करते हो वो चीज की आपकी अच्छी शुरुआत होती है और उसमें आपको सफलता मिलती है। इस दिन आप लोग जो भी उपाय करते हो उस उपाय का फल भी कभी खत्म नहीं होता। इस दिन आप लोग जो भी मंत्र जाप करते हो, भगवान को प्रसन्न करते हो, वो चीज भी कभी खत्म नहीं होती, क्योंकि अक्षय का मतलब ही ये होता है कि कभी खत्म न होने वाला। और जब अक्षय तृतीया आ जाए और इस दिन आप लोग जो भी उपाय करते हो उस उपाय का फल आपका कभी खत्म ही नहीं होता। ए इसीलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम आप लोगों को 108 मंत्रों वाला उपाय बताएंगे जो कि बिल्कुल नया उपाय है। और इस 108 मंत्रों वाला अगर आप लोगों ने कर लिया ना तो आप ये समझना कि इस उपाय का फल आपका कभी खत्म नहीं होने वाला। हमेशा फल आपको मिलता रहेगा और आपकी जो भी मनोकामनाएं हैं वो हमेशा पूर्ण होती जाएंगी और भगवान शिव जी का आशीर्वाद भी आपके ऊपर सदैव बना रहेगा और आपकी जो भी दुख और परेशानियां हैं वो भी दूर होती रहेंगी। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग ये समझ लेते हैं कि इस 108 मंत्रों वाले उपाय को आपको करना कैसे है, किसको करना है, किस समय करना है और कहां पर करना है। पर उससे पहले हम आपको ये बात बता कि सिर्फ और सिर्फ 108 मंत्रों वाला उपाय यहां पर आपको नहीं करना है, इसके साथ में आपको कुछ अलग से भी करना है, तभी ये 108 मंत्रों वाला उपाय और अच्छे से काम यहाँ पर करेगा। दोस्तों, आपको पता होगा हमने आपको पहले मिट्टी के जल वाला उपाय बताया है, जो कि आपको इस बार जरूर करना है। मिट्टी का जल वाला उपाय वो होता है जिसमें हम लोग एक मिट्टी के पात्र के अंदर क्या भरकर रखते हैं, शुद्ध जल भरकर रखते हैं। कब भरकर रखते हैं? एक दिन पहले की रात्रि में इस जल को हमें पूरी रात भर भरे रखे रहने देना होता है। जब भी इस वाले उपाय को करने वाले होते हैं और अक्षय तृतीया के दिन इस मिट्टी के जल वाले उपाय का बहुत ही बड़ा फल आप लोगों को मिलने वाला है, तो आप लोगों को अक्षय तृतीया के एक दिन पहले की रात्रि में अपने किसी भी एक मिट्टी के पात्र में, चाहे आपके पास दिया हो, चाहे मटका हो, चाहे जो भी मिट्टी का पात्र हो, बस मिट्टी का वो पात्र होना चाहिए, इसके अलावा कोई सा पात्र नहीं होना चाहिए। आपको उस मिट्टी के पात्र के अंदर शुद्ध जल भरकर रखना है। जल भरने के बाद दोस्तों आपको मात्र करना क्या है कि इसको अपने घर के रसोई घर में जहां पर आपको पीने का पानी जाता है ना, उस जगह पर जाकर रख दो और इस जल को पूरी रात भर आपको वहीं पर रखे रहने देना है, उठाना बिल्कुल भी नहीं है।
जैसे ही पूरी रात भर इसे निकल जाए और जैसे ही सुबह हो जाए, मतलब अक्षय तृतीया का दिन लग जाए, तो भी आपको सुबह सुबह स्नान कर कर शुद्ध होकर अपना वह एक लोटा लेना है, जिस लोटे से आप लोग शिव जी पर जल चढ़ाते हो, चाहे वो कोई सा भी लोटा हो, चाहे वैसे विशेष रूप से तांबे के लोटे में पंडित जी ने बोला हुआ है, तो आप लोग तांबे का लोटा लेंगे तो ज्यादा बेहतर होगा। बाकी आप लोटे से जल चढ़ाते हैं, आप अपना वो लोटा लेकर, खाली लोटा लेकर भरकर नहीं लेकर आना है, खाली लोटा लेकर अपने रसोई घर के रसोई घर में आ जाइए जहां पर आपने इस मिट्टी के जल को रखा हुआ है। रात्रि में जहां पर जल रखा हुआ था ना वहीं पर आ जाइए आप लोग है ना। और वहां पर आने के बाद क्या करना है, देखो यहां पर एक बहुत बड़ा प्रश्न लोगों के मन में आ रहा है कि ये जो जल है क्या हमें मिट्टी के पात्र के अंदर से, मतलब जो मिट्टी का पात्र है उसे साथ में लेकर जाना है या उस जल को अंदर से निकाल कर लेकर जाना है। तो देखो मिट्टी के पात्र के अंदर आपको अपने घर में जल रखना है, इसको अपने साथ में लेकर नहीं जाना है। इस बात का ध्यान रखना, वो जो मिट्टी के पात्र का जल है उस जल को निकालकर आपको अपने लोटे के अंदर डालना है, उसके बाद ही लेकर जाना है। विशेष रूप से पंडित जी ने तांबे का लोटा बुला हुआ है, बाकी जो लोटा आपके पास हो आप उस लोटे के अंदर आपने इस मिट्टी के जल को मतलब उस लोटे के अंदर डाल लीजिएगा। आपका जो भी जल हो वो आप उसके अंदर डाल लीजिएगा। पर अब आप ऐसा मत कीजिएगा कि सुबह सुबह ही आपने मिट्टी के अंदर जल भरा और आप वही जल लेकर जा रहे हैं। हमने आपको पहले ही उपाय बता दिया था, इसलिए एक रात पहले जो है आप मिट्टी का जल भरकर रखिएगा और उस जल को फिर अपने तांबे के लोटर के अंदर डालिएगा और फिर आप लोग उपाय को करने के लिए तैयार हो जाते हैं। और ये जो जल है ये शाम के समय नहीं चढ़ेगा, इस बात का भी आप लोग ध्यान रखना। अब दोस्तों उससे पहले हम आपको ये बात भी बता दें कि इस दिन नहीं नहीं जो भी चीज आप लोग खरीदेंगे ना वो बहुत ही शुभ मानी जाती है। विशेष रूप से अगर आप लोग एक मिट्टी का मटका भी खरीदते हो ना तो ये आपके घर के लिए बहुत अच्छा होता है और आपके घर के परिवारों के लिए, सदस्यों के लिए भी बहुत ज्यादा अच्छा होता है। तो हो सके तो भाई इस दिन आप अपने घर में एक भी जरूर लेकर आइएगा, वो भी मिट्टी का। तो भाई जैसे ही आपका वह जल ज्योत जो है तैयार हो जाता है, उसके बाद में आपके घर के पास में जो भी एक शिव मंदिर हो, शिव मंदिर आप समझ रहे हैं कि जो भी आपके घर में शिव मंदिर मतलब आपके घर के पास में शिवालय हो, जहां पर शिवलिंग विराजित हो, वहां पर आप लोगों को पहुंचना है। अब यहीं पर वो 108 मंत्रों वाला उपाय हम आपको बताएंगे। देखो 108 मंत्रों वाला जो उपाय है या आप अक्षय तृतीया के पूरे दिन भी कर सकते हो, विशेष रूप से सुबह के समय कर सकते हो और शाम के समय प्रदोष काल में कर सकते हो। सुबह के समय कर रहे हो तो, तो को ये मिट्टी का जल लेकर जाना है, पर शाम के समय जब आप उपाय करोगे तो ये मिट्टी का जल लेकर नहीं जाना है। तो आपको क्या करना है वो हम आपको इस उपाय को बताने के बाद बताते हैं। देखिए सबसे पहली चीज आपके हाथ में मिट्टी का जल है और हो सके तो भाई अपने घर के।
जो भी बच्चे हैं उन्हें भी अपने साथ में लेकर जाइएगा ताकि उनको भी इस उपाय को करने का फल मिल सके। अगर इस उपाय को घर का कोई एक बड़ा सदस्य अपने पूरे घर परिवार के लिए कर रहा है तो वो घर का जो बड़ा मुख्य सदस्य होता है वो ही जाएगा। विशेष रूप से घर की जो बड़ी माताएं बहनें होती है वो जाएगा। ठीक है, घर में बड़ी माताएं बहनें उपस्थित ना तो फिर घर का जो बड़ा सदस्य होगा वही वो अपने साथ में जो है इस मतलब जल को लेकर जाए। और शिवजी के मंदिर में जैसे ही पहुंचे तो भगवान शिव जी के सबसे पहले आप लोग दर्शन कीजिएगा। दर्शन करने के बाद शिवजी के शिवलिंग के पास में आ जाएगा और अपने इस मिट्टी के जल को सबसे पहले अपने लोटे से शिवजी के शिवलिंग के ऊपर चढ़ाएगा। देखो, यहाँ पर हम आपको एक बात बता दें कि इस जल को अगर आप लोग तुमरुका जी का नाम लेते हुए भी चढ़ाते हो ना, और अगर आप लोगों के शरीर में कोई भी दिक्कत या समस्या या परेशानी है, चाहे कहीं पर दर्द होता हो, चाहे कोई रोग और या आप लोग दवाइयां खा खा कर परेशान हो गए हो, तो किसी को भी अगर रोग और बीमारी से मतलब बहुत ज्यादा आप परेशान हो चुके हो, क्या आपका मन हमेशा चिंतित रहता है, आपका मन हमेशा आपको परेशान करता रहता है, या आप हमेशा घर में परेशान रहते हो, तो भाई आप लोगों को इस जल को शिवजी के शिवलिंग के ऊपर एक धारा से धीरे धीरे करके जो है तुमरुका जी का नाम लेते हुए चढ़ाना चाहिए। और इस जल का कुछ भाग मतलब जैसे आपने पहले तो जल चढ़ा दिया है ना, ये मिट्टी का जो जल है ये बहुत ही ज्यादा विशेष है। अक्षय तृतीया के दिन इसका फल हमें बहुत बड़ा होकर मिलता है, इसलिए अच्छे अच्छे इस उपाय को समझा रहे हैं। तो जैसे ही आप लोग ये जल चढ़ाते हो, तुमरोका जी का नाम आप जब लेना, जब आपको रोग और बीमारी से जुड़ ए हुए कुछ समस्याएं चल रही हैं और आप उसके लिए ये वाला उपाय कर रहे हो, तो जैसे ही आप लोग जल चढ़ा देते हो, जल चढ़ाने के बाद आपको क्या करना है, शिवजी के शिवलिंग के पास में बैठ जाना है, क्योंकि मेन उपाय जो है वो 108 मंत्रों वाला उपाय है, जो कि आपको किसी ने नहीं बताया, क्योंकि इस दिन किए गए उपाय का फल कभी खत्म नहीं होता, इस दिन किए गए मंत्रों के जाप का फल कभी खत्म नहीं होता, तो वही हम आपको बता रहे हैं। तो जैसे ही आपको जल चढ़ जाए, शिवजी के शिवलिंग के बैठ जाओ, सामने बैठ जाओ, पास में बैठ जाओ, जहां पर भी बैठना हो वहां पर बैठ जाओ, जहां पर आपको कोई परेशान ना करे, बस आप शिवजी को देख सको ऐसे बैठना है। तो आपको करना क्या है, देखो शिवजी का शिव महापुराण कथा का एक मूल मंत्र है श्री शिवाय नमस्ते। इस मंत्र के एक बार जाप करने से ही हमें बहुत बड़ा फल मिलता है, वो आप लोग ध्यान नहीं देते हो, पर एक बार जाप करने से ही हमें बहुत बड़ा फल मिलता है। पर दोस्तों, अक्षय तृतीया के दिन अगर श्री शिवाय या भगवान शिव जी का कोई भी एक मंत्र जो भगवान शिव जी को प्रिय हो, भाई उस एक मंत्र का अगर आप लोग इस दिन 108 बार जाप कर लेते हो ना, तो आप ये मानकर चलो, आप कुछ मत बोलो, आप अपनी मनोकामना भी मत भूलो, आप अपनी दुख और परेशानी भी मत भूलो, आपकी अपने आप ही वह दुख और परेशानी मनोकामना पूरी होती जाएगी, वो भी सिर्फ एक दो महीने के लिए नहीं, हमेशा के लिए। क्योंकि अक्षय का मतलब क्या होता है, अक्षय तृतीया का मतलब क्या होता है कि इस दिन किए गए मंत्रों का फल कभी मतलब खत्म ही नहीं होता है।
वो हमेशा हमें मिलता ही रहता है। इसलिए हम बता रहे हैं कि अक्षय तृतीया का दिन कभी भी अपने हाथ से मत जाने देना। तो आपको करना क्या है, अच्छे मन और भाव से जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करना है। आराम से भगवान शिव जी का नाम लेते हुए और श्री शिवाय नमस्तव का जाप शुरू करते जाना है। अब आप कहोगे कि भाई मन ही मन में हम 108 कैसे गिनेंगे, हम तो भूल भी सकते हैं। तो देखो, अपने साथ में कुछ दाने वगैरह जो होते हैं, जैसे मूंगफली के दाने या चिरौंजी के दाने, वो आप अपने साथ में गिनकर लेकर जाइएगा। कितने? 108 चावल के दाने, मतलब 108 चावल कह रहे हैं हम। 100 भी लेकर जा सकते हो या 108 जो भी चीज है, ताकि हम 108 बार मंत्र कर सके, वो मंत्र भूले ना, ठीक है। तो कोई भी 108 सामग्री लेकर जाना और जैसे ही आप लोग अपना पहला मतलब मंत्र बोलो तो पहला दाना उठाकर साइड में रख देना, फिर जैसे ही दूसरा बोलो, क्योंकि आंखें बंद करके आपको बोलना है, आंखें खोल भी सकते हो बीच बीच में, पर विशेष रूप से आंखें बंद करके श्री का आप जाप करना, ठीक है। जैसे ही एक बार जाप किया, एक दाना इस साइड रख दिया, फिर दूसरा बार जाप किया, फिर एक दाना इस साइड रख दिया। इस तरीके से अगर आप लोग 108 बार श्री का जाप करोगे तो आप भूलोगे भी नहीं और आपके अच्छे से 108 जो है मंत्रों का जाप भी यहाँ पर हो जाएगा। देखो, 108 जो नंबर होता है उसका बहुत ही बड़ा और विशेष महत्व होता है। इसीलिए हमने आपको कहा कि इस जल को चढ़ाने के बाद शिव जी के सामने आसपास बैठकर 108 बार श्री शिवाय नमोस्तु जरूरी नहीं है कि यही मंत्र आप बोलो, शिवजी का प्रिय कोई भी एक मंत्र आप ले लेना और महामृत्युंजय मंत्र हो जो भी आप चाहे, गायत्री मंत्र भी आप ले सकते हो, पर शिव जी का प्रिय होने चाहिए वो, ठीक है। और 108 बार आप शुरू करना जाप करना आराम आराम से मन से, और जैसे ही 108 बार शिव जी के इस मंत्र का जाप हो जाए, भगवान के सामने हाथ जोड़ना, विनती करना और उनसे प्रार्थना करना, कुछ मत मनोकामना मत भूलना, बस प्रार्थना कर लेना। और जो जल आपने शिव जी पर चढ़ाया हुआ है, अक्षय तृतीया के दिन इस जल का कुछ भाग अपने लोटे में जरूर लेकर आना। क्या पहले ही रख लेना या बाद में हो सके तो बाद में लेकर आना। पर आपको क्या करना है, शिवजी के मंदिर से लौटते समय उस जल का कुछ भाग जो उस जलाधारी से गिर रहा हो अपने ही लोटे के अंदर जरूर लेकर आना है अक्षय तृतीया दिन, क्योंकि इस जल का बहुत बड़ा महत्व होगा। और इस जल को अपने मतलब मंदिर से दर्शन करके इस जल को अपने घर पर लाना है और घर पर लाकर इस जल को सबसे पहले तो अपने घर के मुख्य द्वार के चारों तरफ छिड़क देना है, जिससे कि आपके घर में कभी भी कोई दुख और परेशानी नहीं आएगी, रोग और बीमारी नहीं आएगी, दुख नहीं आएंगे और हमेशा सुखी शांति बनी रहेगी। इसी के साथ में इस जल का आपको आचमन भी करना है। कोशिश करना कि इस जल को आप अपने घर के सभी सदस्यों को थोड़ आथोड़ा भले ही एक बूंद ही क्यों ना हो वो पिला दें, ठीक है। बहुत ही बड़ा आप लोगों को इस उपाय को करने का मिलेगा। तो दोस्तों, ये तो बात हो गई 108 मंत्रों वाले उपाय की सुबह के समय की। अगर हम बात करें शाम के समय की, तो शाम के समय तो हम जल नहीं चढ़ा सकते, तो हम क्या करेंगे? तो देखो, शाम के समय मात्र आपको एक दीपक लेकर लेना है।
जो कि मिट्टी का आटे का जो आपको मिल जाए वो ले लेना, बस उसके अंदर रखना गोलबत्ती है, शुद्ध देसी गाय का घी उसमें उसके अंदर आपको जलाना है। उसके बाद में क्या करना है दोस्तों की आप लोगों को जो है इस दीपक को तैयार कर लेना है। घर से जलाकर नहीं लेकर जाना है, अपनी माचिस अपने साथ में लेकर जाना है और भगवान के मंदिर पहुंच जाना है। साथ ही में वह 108 सामग्री भी जरूर लेकर जाना, ठीक है, जिनसे आप लोग जो 108 मंत्रों का जाप करोगे, ठीक है। अब दोस्तों जो 108 सामग्री आप लोग लेकर जा रहे हो वो वापस मत लाना, वो शिवजी के ऊपर ही मतलब वहीं पर पास में शिवजी के लिए ही समर्पित कर देना, ठीक है। उनको वापस लेकर मत आना, चाहे 108 चावल के दाने लेकर जा रहे हो, चाहे 108 मतलब चिरौंजी वगैरह या दाने वगैरह जो भी लेकर जा रहे हो, हरे मुंह के दाने लेकर जा रहे हो वो वहीं के वहीं समर्पित कर देना, उन्हें वापस लेकर मत आना, क्योंकि ये विशेष रूप से हम मंत्रों के साथ में कर रहे हैं। मंत्रों एक मंत्र बोला हमने, मतलब एक दाना साइड में रख दिया, बस 108 लेकर जाना। जो भी सामग्री आप लेकर जाओ बस वो चीज शिवजी पर चढ़नी चाहिए, इस बात का ध्यान रखना। तो अपना एक दिया और जो भी 108 दाने हैं वो आप अपने सामने रखकर शिवजी के मंदिर पहुंच जाना। शाम के समय प्रदोष काल में शाम के छह बजे से लेकर आठ बजे के बीच में, आठ से भी थोड़ा लेट हो जाए तो भी आप उपाय कर लेना। शिवजी के मंदिर जैसे ही पहुंच जाते हो सबसे पहले दर्शन करना। दर्शन करने के बाद शिवजी के शिवलिंग के पास में बैठकर अपना वह दीपक जो है उसे जलाना और जलाने के बाद शिवलिंग के पास में रख देना, थोड़ा दूरी बनाकर रखना, शिवजी को आंच ना लगे। जैसे ही दीपक रख देते हो जी के पास में, सामने, आसपास कहीं पर भी बैठ जाना और 108 मंत्रों का अपना जाप शुरू करना। देखो कोई भी एक मंत्र चुनना है, ऐसा ना हो तीन चार मंत्र को आप लोग जाप कर लो। कोई भी एक मंत्र चुनना चाहे श्री शिव सर्वश्रेष्ठ। अगर आप पूछो तो शिव महापुराण कथा का मूल मंत्र पंडित जी बताते हैं श्री शिवाय, तो आप इसी का 108 बार जो है जाप करना। एक जैसे ही एक बार जाप हो, एक दाना स्टार्ट कर देना, फिर दूसरा और फिर तीसरा, वृत्त, चौथा। इससे आप जो है मतलब भूलोगे नहीं कि हाँ आपने 108 बारी जो है मतलब श्री शिवाय का जाप कर लिया। जैसे ही आपका जाप पूरा हो जाता है उन दानों को समर्पित कर दो और भगवान से प्रार्थना करके विनती करके आशीर्वाद लेकर आप अपने घर पर वापस जाओ। अब खुद आप सोचो कि आपने अक्षय तृतीया के दिन वो उपाय किया है जिस उपाय का फल कभी खत्म ही नहीं होता होगा। तो भाई आप खुद सोचो कि आपके घर में आप कभी किसी की चीज की कमी होने ही नहीं वाली। इस दिन को धन का भी विशेष दिन माना जाता है। इस दिन मतलब जो भी आप उपाय करते हो ना उससे आपको धन की भी प्राप्ति जरूर होती है, माता लक्ष्मी जी की कृपा भी जरूर होती है, ठीक है। तो आप चाहो तो माता लक्ष्मी जी की कृपा के लिए भी आशीर्वाद ले सकते हो। बाकी दोस्तों यहाँ पर ये वाला उपाय पूरा हो जाता है 108 मंत्रों वाला। बाकी दोस्तों इस उपाय को करने में अगर आपको कोई भी दिक्कत समस्या आती है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। श्री शिवाय नमस्तु भीयम हर हर महादेव।